सो जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। Doctor Ram Manohar Lohia Awadh University B.Ed second year के थर्ड पेपर की फर्स्ट यूनिट की कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं इस वीडियो में। इस वीडियो में हम जानेंगे कि वो कौन से पॉइंट से कौन से टॉपिक है जो फर्स्ट यूनिट में पढ़-, पढ़ने हैं, और first unit B.Ed second year third paper का बहुत ही ज़्यादा आसान है और फिक्स क्वेश्चन है, जिससे हर क्वेश्चन, हर साल वही क्वेश्चन आना है। तो सबसे पहले देखिए कि, अ, जो आपका थर्ड पेपर है contemporary Indian and education concern and issue, समकालीन भारत और शिक्षा चिंता एवं मुद्दे। तो इस तीसरे सब्जेक्ट का जो, अ, फर्स्ट यूनिट है, फर्स्ट यूनिट में आपको क्या पढ़ना है, देखिए फर्स्ट यूनिट का सबसे पहले आप सिलेबस देखिए। तो देखिए जो फर्स्ट यूनिट का नाम है वो है debate on education in pre colonial era. इसमें होता क्या है, जो तीन शिक्षाएं हैं, मुस्लिम कालीन शिक्षा, वैदिक कालीन शिक्षा और बौद्धिक कालीन शिक्षा, इन तीन शिक्षाओं के उद्देश्य, आदर्श और विशेषताएं, बस यही तीन टॉपिक पढ़ना है। मैं फिर से रिपीट कर देता हूं कि आपको उद्देश्य, आदर्श और विशेषताएं पढ़ना है इन तीन शिक्षाओं के बारे में, तीन कालीन शिक्षाओं के बारे में। कौन कौन से? मुस्लिम कालीन शिक्षा, बौद्धिक कालीन शिक्षा और वैदिक कालीन शिक्षा। बस इन्हीं तीन को अगर आप पढ़ लें, इनके उद्देश्य, आदर्श और इनकी विशेषताएं पढ़ लें, यकीन मानिए बस इन्हीं तीन पॉइंट से हर साल क्वेश्चन आना है। बीस-बीस नंबर के सवाल आए हैं। अब आइए, अब आइए थोड़ा सा प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देख लेते हैं ताकि आपको और यकीन हो जाए, आपको और इस बात पे विश्वास हो जाए कि यही पढ़ना है। तो सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं 2021 से। तो देखिए 2021 में कौन सा सवाल आया था फर्स्ट यूनिट से और कितने नंबर का सवाल आया था दोस्तों। 2021 में जो 15 नंबर का सवाल आया था वो यही सवाल आया था कि बौद्धिक कालीन शिक्षा के आदर्श एवं उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। बौद्धिक कालीन शिक्षा के आदर्श एवं उद्देश्यों की व्याख्या कीजिए। Describe the aims and ideals of the Buddhism education. तो ये देखिए 15 नंबर का सवाल था, इसमें थोड़ा सा और ऐड किया गया था कि वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इसकी, अ, व्याख्या की, वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इसकी थोड़ा सा कंपैरिजन करना था। तो वो कहने का मतलब यही है कि देखिए 15 नंबर में बौद्धिक कालीन शिक्षा के आदर्श और उद्देश्य पूछे गए थे और 2021 में एक नंबर के सवाल में ये आया था कि मुस्लिम कालीन शिक्षा के किसी चार प्रमुख विशेषताओं का वर्णन करिए। ठीक है, describe the four main characteristics of Muslim period of education. तो ये 2021 की बात है, 2021 में 16 नंबर का सवाल आया था। अब चलते हैं 2020 की तरफ। 2020 में यकीन करें इससे भर भर के सवाल आया था, फर्स्ट यूनिट से ही आधे क्वेश्चन आ गए थे। 2020 में क्या आया था क्वेश्चन दोस्तों? तो दोस्तों 2020 की बात करें तो 2020 में एक नंबर में एक सवाल आया था कि मकतब और मदरसा से आप क्या समझते हैं, मकतब और मदरसा के बारे में लिखना था जो कि इसी से रिलेटेड है। और 8 नंबर में दो सवाल आए थे, 8-8 नंबर में, वो भी अथवा करके नहीं, अलग-अलग आए थे 2020 में। तो पहला सवाल ये था कि मुस्लिम कालीन शिक्षा के आदर्श एवं उद्देश्यों की उल्लेख करिए, और दूसरा सवाल ये था कि, अ, वैदिक कालीन, सॉरी, बौद्धिक कालीन शिक्षा के उद्देश्य एवं आदर्शों के, का उल्लेख करिए। तो देखिए पहले मकतब आया था एक नंबर में और दो सवाल अलग-अलग आए थे, यानी कि 16 नंबर का, अ, मुस्लिम कालीन और बौद्धिक कालीन के आदर्श और उद्देश्यों की व्याख्या करना था।
और फिर से 15 नंबर में एक और सवाल आ गया था, वो क्या था, वैदिक कालीन के आदर्श एवं उद्देश्यों की व्याख्या करिए और वर्तमान परिप्रेक्ष्य में इसका महत्व बताइए। तो कहने का मतलब है कि फिर से 2020 में देखिए 15 नंबर में भी आया है, 8 नंबर में 2 सवाल आया है, 1 नंबर में 1 सवाल आया है। तो 2020 में टोटल 8 8 16 और 15, अ, 31 नंबर और एक उधर 32 नंबर का दोस्तों पूरा सवाल आ गया था 2020 में। 2019 का पेपर मेरे पास नहीं है, लेकिन 2018 में देखते हैं कि इससे क्या सवाल आया था दोस्तों। तो, तो दोस्तों 2018 का question paper देखिए, और 2018 के question paper में सबसे पहले एक सवाल तो आपका आया था 8 नंबर में कि मुस्लिम कालीन शिक्षा की विशेषताएं बताइए। तो मुस्लिम कालीन शिक्षा की विशेषताओं के बारे में 8 नंबर का सवाल आया था और 15 नंबर में सवाल आया था कि वैदिक कालीन शिक्षा के आदर्श एवं उद्देश्यों का व्याख्या करिए। देखिए वही चीज़ें मैं कह तो रहा हूँ कि मुस्लिम कालीन, बौद्धिक कालीन और वैदिक कालीन, इन्हीं तीन कालीन शिक्षाओं के आदर्श, उद्देश्य और विशेषताएं, इन्हीं का बार बार से रिपीट किया गया था दोस्तों। और 2017 में खत्म करते हैं इस वीडियो को बस ये बता के कि 2017 में एक नंबर में ये सवाल आया था कि मकतब का परिचय दीजिए, और 8 नंबर में ये सवाल आया था कि, अ, मुस्लिम कालीन शिक्षा की व्याख्या कीजिए, और 15 नंबर ये में सवाल आया था कि बौद्धिक कालीन शिक्षा के आदर्श एवं उद्देश्यों की व्याख्या करिए। तो देखिए मैं फिर से कह दूं कि फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना क्या है, कंक्लूड करेंगे इस वीडियो को, खत्म करेंगे इस वीडियो को इस पॉइंट के साथ कि, अ, RMLU doctor Ram Manohar Lohia Awadh University B Ed second year का थर्ड पेपर, समकालीन शिक्षा, समकालीन, अ, भारत एवं शिक्षा चिंता एवं मुद्दे, इस सब्जेक्ट के फर्स्ट यूनिट में आपको पढ़ना क्या है। फर्स्ट यूनिट में आपको ये 3 पॉइंट्स अवश्य पढ़ने हैं जिससे क्वेश्चन रिपीट होता है। वो क्या है, मुस्लिम कालीन शिक्षा, बौद्धिक कालीन शिक्षा और वैदिक कालीन शिक्षा, इन तीन कालीन शिक्षाओं के आदर्श, उद्देश्य और विशेषताएं और महत्व। महत्व सबसे लास्ट में पूछा गया था, 2017 में एक बार पूछा गया था कि वैदिक कालीन शिक्षा के महत्व बताइए। तो, अ, ये तीन ऐसे बिंदु हैं, इनके आदर्श, उद्देश्य और इनकी विशेषताएं बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। और आएगा 101% इससे आएगा, जब 2017 से लेकर 21 तक लगातार आया तो 2022 में भी आएगा, आएगा 101% आएगा। तो एक छोटी सी इंफॉर्मेशन वीडियो थी, मैंने आपके साथ शेयर किया। अब एक, एक, एक बात है आपसे, वो ये है कि अब आपको क्या करना है, आपको इसका एक पतली सी नोट्स बनाइए, एक कॉपी बनाइए और आज ही आपको जो एग्जाम्स में लिखना है उस दिन वो आज ही आप अपने कॉपी पे लिख डालिए, ऊपर हेडिंग डालिए कि वैदिक कालीन शिक्षा, और वैदिक कालीन शिक्षा के बारे में जो भी आप जानते हैं वो लिखिए, उनके आदर्श लिखिए, उनके उद्देश्य लिखिए, उनकी विशेषताएं लिखिए, उनके महत्व लिखिए। ठीक है, ये सारी चीज़ें एक कॉपी पे नोट कर लीजिए और बस एक बार नोट कर लेंगे ना, दोबारा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। डायरेक्ट आप एग्जाम के दिन पेपर खोलेंगे, पन्ना पलटेंगे और जाके एग्जाम्स में लिखाएंगे। तो दोस्तों ये छोटी सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो थी, आप तक शेयर करना था। और एक खास रिक्वेस्ट आप सबसे लिए कि अगर आप टेलीग्राम चैनल में अभी तक ज्वाइन नहीं हुए तो ज्वाइन हो जाइए। टेलीग्राम चैनल पे आप, अ, जेंट, अ, सॉरी, और टीम अवध पे आप आएंगे तो वहाँ आप, अ, प्रोफाइल पे क्लिक करिएगा, वहाँ एक मीडिया का ऑप्शन आएगा, वहाँ जाएंगे तो फाइल लिखा रहेगा। फाइल के नीचे अगर आप देखेंगे तो तमाम पीडीएफ शेयर किए गए हैं, b.Ed first year second year की सीरीज़ की पीडीएफ हो, प्रीवियस ईयर question paper या फिर सिलेबस का क्वेश्चन पीडीएफ, बहुत सारे पीडीएफ वहाँ पे शेयर किए गए हैं। ईजिली आपको वहाँ पे स्टडी मटेरियल मिल जाएगा, आप वहाँ से जुड़ जाइए। और एक खास रिक्वेस्ट है उन बच्चों से जो टेलीग्राम में ज्वाइन है। दोस्तों अब आपको थोड़ा सा अपनी तरफ से एफर्ट देना पड़ेगा। आप एक काम करिए, कल तक का टाइम है, दो दिन के अंदर आप प्लीज़ एक पॉइंट्स पे, वो क्या है, बौद्धकालीन शिक्षा, तो बौद्धकालीन शिक्षा के उद्देश्य, आदर्श और उनकी विशेषताएं का खुद से नोट्स बना के आप टेलीग्राम में मुझे पर्सनल भेजिए और प्लीज़ आप भेजिएगा जरूर, ओके, क्योंकि आप जो बनाएंगे उसके आंसर्स उस पर मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। तो मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ हर एक बच्चे से जो भी टेलीग्राम में है या फिर जो नहीं है टेलीग्राम में ज्वाइन करिए और स्वयं से इसका आंसर बनाइए। आ, मैं मैंने पूरी सीरीज़ की पीडीएफ आपको दे रखी है, इसके अलावा भी जो बुक्स से फोटोज़ निकलेंगे वो भी मैं आपको टेलीग्राम पे भेज दूंगा। मगर प्लीज़ मैं आप सबसे चाहता हूँ कि इन तीन बिंदुओं को आज आप खत्म कर दीजिए। तीनों एक दिन तो नहीं खत्म हो पाएगा, लेकिन एटलीस्ट आज एक दिन में बौद्धकालीन शिक्षा का नोट्स बना लीजिए, अगले दिन मुस्लिम कालीन शिक्षा और अगले दिन वैदिक कालीन शिक्षा। अगर आप तीन दिन में इन तीनों कालीन शिक्षाओं को पढ़ लेते हैं, नोट्स बना लेते हैं, तो यकीन मानिए आपका पंद्रह से बीस नंबर आज ही तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों बाकी कैसा लगा ये वीडियो आपको, इन्फॉर्मेशन वीडियो कैसी लगी? अगर अच्छी लगी हो तो कमेंट में आप फीडबैक दे सकते हैं। टेलीग्राम से अगर आप तक जुड़े नहीं है तो प्लीज़ वहाँ से जुड़ सकते हैं। और अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यू मस्ट डू दिस, आपको अवश्य कर लेना चाहिए। सो, मिलेंगे अगले वीडियो में, मिलेंगे कमेंट बॉक्स में, मिलेंगे टेलीग्राम चैनल पे। तब तक अपना खूब ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, सेल्फ नोट्स बनाइए, सेल्फ स्टडी करिए। बाकी जो भी रिसर्च हो उसके लिए मैं यहाँ पे मौजूद हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, मिलेंगे अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।